हेलो दोस्तों, स्वागत है Boxer Education यूट्यूब चैनल में। आज इस क्लास में रेलवे के परीक्षा में पूछे गए सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों का अध्ययन करने वाले हैं। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो का pdf लेने के लिए मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन अवश्य करें। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य कीजिएगा। दोस्तों, आज हम रक्षा प्रौद्योगिकी से संबंधित प्रश्नों का अध्ययन करने जा रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं प्रथम सवाल से। शब्द रडार किससे व्युत्पन्न है? तो यह किससे व्युत्पन्न है दोस्तों? यह रेडियो डिटेक्शन एंड रैंकिंग से व्युत्पन्न है, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, डीआरडीओ द्वारा विकसित आकाश है, तो यह सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल प्रणाली है, आकाश, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, सूर्य के अध्ययन के लिए इसरो द्वारा 2019 से 20 में प्रक्षेपित किए जाने वाले अंतरिक्ष यान का नाम क्या है? तो इस अंतरिक्ष यान का नाम आदित्य है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, मंगल ऑर्बिटर मिशन मंगलयान को किस वर्ष में प्रक्षेपित किया गया था? तो इसे 2013 में प्रक्षेपित किया गया है। अगला प्रश्न, तीसरी पीढ़ी की उस एंटी टैंक मिसाइल का नाम क्या है जिसका स्थान में डीआरडीओ द्वारा सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया था? तो सफलतापूर्वक परीक्षण नाग का किया गया है। अगला प्रश्न, भारतीय सशस्त्र बलों ने ऑपरेशन मेघदूत का संचालन कहां पर किया था? तो मेघदूत का संचालन सियाचिन में किया है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, प्रथम भारतीय संचार उपग्रह डैश था, तो यह क्या था? आर्यभट्ट था, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, वेब पेज डैश का उपयोग करके बनाए जाते हैं, तो यह एच टी एम एल के उपयोग द्वारा प्रयोग करके बनाए जाते हैं, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक डैश हैं, तो इस कार्यक्रम के जनक डॉक्टर विक्रम ए साराभाई हैं, ऑप्शन बी।
अगला प्रश्न, उन्नीस सौ इक्यासी में इसरो द्वारा प्रक्षेपित भारत के पहले जियो स्टेशनरी उपग्रह का नाम क्या है? तो जियो स्टेशनरी उपग्रह का नाम एप्पल है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, उन्नीस सौ अंठानवे में पोखरण में भारत द्वारा किए गए परमाणु परीक्षण का कोड क्या था? तो इस परमाणु परीक्षण का कोड ऑपरेशन शक्ति था, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, कॉमिक स्ट्रिप केल्विन और होब्स किसने बनाए थे? तो यह विधेयक वाटरसन के द्वारा बनाए गए थे। अगला प्रश्न, अर्धसैनिक बल का प्रमुख बनने वाली पहली महिला का नाम क्या है? तो इस पहली महिला का नाम अर्चना रामासुंदरम है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, मुस्कुराते बुद्ध किसके लिए कोड नाम था? तो यह भारत द्वारा उन्नीस सौ चौहत्तर में किए गए पोखरण वन परमाणु परीक्षण का कोड नाम था, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, इसरो के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो इसके पहले अध्यक्ष विक्रम साराभाई थे, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, सतह से हवा में मार करने वाली आकाश मिसाइल का परीक्षण कहाँ से किया गया था? तो इस मिसाइल का परीक्षण अब्दुल कलाम द्वीप से किया गया था। अगला प्रश्न, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान के क्षेत्र में बड़ी सफलता डायस की स्थापना के साथ आई थी? तो यह भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला के स्थापना के साथ आई थी, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी मिसाइल भारत की पहली सुनियोजित सतह से सतह मिसाइल है? तो कौन है दोस्तों? पृथ्वी है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की स्वदेश निर्मित और विकसित लंबी दूरी की सबसोनिक क्रूज मिसाइल है? तो यह कौन है दोस्तों? यह निर्भय है, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, Institute of Bioresources and Sustainable Development के परिसर में ऑर्किडियम और ऑर्किड उत्पादन इकाई की स्थापना डायस राज्य में की जाने वाली है, जिसमें दुनिया भर में पाई जाने वाली ऑर्किड की सत्रह हजार प्रजातियों में से लगभग तीन सौ को शामिल किया गया है। तो यह कौन है? मेघालय है, ऑप्शन बी।
अगला प्रश्न, 21 फरवरी 2018 को भारत ने अपनी स्वदेश विकसित परमाणु सक्षम पृथ्वी दो मिसाइल का रात्रि परीक्षण किस परीक्षण रेंज में किया है? तो यह उड़ीसा में किया है। अगला प्रश्न, hydro electric project Arun third किस देश में है? तो यह नेपाल में है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, V I N B A X 2018 क्या है? तो यह क्या है दोस्तों? यह भारत और वियतनाम के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, डायस ने अंटार्कटिका में भारत के पहले अभियान का सफलतापूर्वक नेतृत्व किया था और 1981 से 88 तक इस बर्फीले महाद्वीप में अन्य सात अभियानों को सफलतापूर्वक संचालित और निर्देशित किया था। तो यह कौन है? डॉक्टर एस जेंड कासिम है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, निम्न में से किसकी परिशुद्धता में गड़बड़ी के कारण बैलिस्टिक मिसाइल का विफल हो जाती है? तो यह वायु प्रतिरोध के कारण, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, ब्रह्मोस टू एक डैश है जो वर्तमान में रूस की एनपीओ मिशोनोस्ट्रोनियो और भारत के रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन द्वारा संयुक्त रूप से विकासाधीन है। तो यह क्या है दोस्तों? यह है हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, आईएनएस विक्रमादित्य एक डैश है। तो यह क्या है दोस्तों? यह विमान वाहक है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, भारत में परमाणु विस्फोटक उपकरणों का परीक्षण कहाँ से किया गया था? तो यह पोखरण से किया गया था। अगला प्रश्न, परमाणु ऊर्जा संयंत्र में मॉडरेटर के रूप में किस सामग्री का उपयोग किया जाता है जो न्यूट्रॉनों को धीमा करती है और उन्हें विखंडन के लिए उपयुक्त बनाती है? तो यह कौन है? ग्रेफाइट, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी डीआरडीओ द्वारा विकसित एक मल्टी बैरल रॉकेट सिस्टम है? तो यह कौन है? पिनाका है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है? तो कौन है? ब्रह्मोस है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, पोखरण परमाणु परीक्षण टू का कोड क्या था? इसका कोड क्या है दोस्तों बताइएगा।
दोस्तों इसका कोड है ऑपरेशन शक्ति, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, भारत ने अपने परमाणु बम का परीक्षण कब किया था? तो परमाणु बम का परीक्षण उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में किया था। अगला प्रश्न, भारत के पहले सफल परमाणु परीक्षण का कोड नाम क्या है? तो इसका कोड नाम स्माइलिंग बुद्धा है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, संक्षिप्त शब्द सोनार का पूर्ण रूप क्या है? तो सोनार का पूर्ण रूप है sound navigation and ranging, option A. अगला प्रश्न, उन्नीस सौ अंठानवे में भारत में परमाणु विस्फोटक उपकरणों का परीक्षण डायस में किया गया था। तो इसका परीक्षण पोखरण में किया गया था, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, उन्नीस सौ चौहत्तर में पोखरण में हुए परमाणु भारत के प्रथम नाभिकीय परीक्षण के समय ऊर्जा आयोग के चेयरमैन कौन थे? तो परमाणु ऊर्जा आयोग के चेयरमैन होमी सेठना थे, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, निर्भय मिसाइल की मारक सीमा कितनी है? तो इसकी मारक सीमा हजार किलोमीटर है। अगला प्रश्न, भारत के पहले बीम वेपन को किसके द्वारा विकसित किया गया था? बीम वेपन अर्थात काली पाँच हजार को किसके द्वारा विकसित किया गया है? यह डीआरडीओ और बाग के द्वारा विकसित किया गया है, ऑप्शन सी। भारत की सबसे लंबी मारक क्षमता वाली बैलिस्टिक मिसाइल कौन सी है? तो बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि फाइव है। अगला प्रश्न, मिशन शक्ति डैश से संबंधित है? तो यह भारत के एंटी सैटेलाइट हथियार के प्रथम परीक्षण से संबंधित है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, डीआरडीओ द्वारा निर्मित इनमें से कौन सी स्माइल हवा से हवा में वार करने में सक्षम मिसाइल है? तो कौन है दोस्तों? अस्त्र है। अगला प्रश्न, उस देश का नाम बताइए जिसके पास परमाणु हथियार नहीं है। तो परमाणु हथियार जापान के पास नहीं है। अगला प्रश्न, ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल डैश के बीच की एक संयुक्त उद्गम है। तो किसके बीच की है? भारत और रूस के बीच।
अगला प्रश्न, मई उन्नीस सौ अंठानवे में पोखरण में भारत द्वारा कितने नियंत्रित नाभिकीय विस्फोटक किए गए थे? तो इसमें पांच नाभिकीय विस्फोटक किए गए थे। भारत में प्रथम परमाणु बम का परीक्षण किस वर्ष किया गया था? तो परमाणु बम का परीक्षण उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में किया गया था। अगला प्रश्न, भारत में पोखरण में पहला नाभिकीय परीक्षण कब किया गया था? तो पहला नाभिकीय परीक्षण 18 मई उन्नीस सौ चौहत्तर को किया गया था, ऑप्शन ए। डायस भारत का पहला स्वदेश निर्मित युद्धपोत है, तो कौन है? यह है आईएनएस गोदावरी, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, दिए गए विकल्पों में भारत की पहली स्वदेश निर्मित नाभिकीय हथियार सुसज्जित पनडुब्बी कौन सी है? तो इसमें सुसज्जित पनडुब्बी आईएनएस अरिहंत है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन की स्थापना किस वर्ष की गई थी? इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में की गई थी। अगला प्रश्न, किस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का नाम भारतीय नदी ब्रह्मपुत्र और रूसी नदी मास्कवा के नाम पर रखा गया है? तो यह है ब्रह्मोस, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, अक्टूबर 2018 में प्रक्षेपित भारतीय मिसाइल पृथ्वी टू की विशेषता क्या है? किसकी विशेषता है? यह एक बैलिस्टिक मिसाइल है, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, जनवरी 2019 में किस संगठन ने रेडियोधर्मी पदार्थ के किसी हमले की स्थिति में तुरंत राहत प्रदान करने हेतु मोबाइल फैसिलिटी विकसित की है? तो मोबाइल फैसिलिटी विकसित डीआरडीओ के द्वारा किया गया है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने भारत का तीन चरण वाला नाभिकीय शक्ति कार्यक्रम तैयार किया गया है? तो नाभिकीय शक्ति कार्यक्रम होमी जहांगीर भाभा के द्वारा किया गया है। अगला प्रश्न, आयरोटूना क्या है? तो आयरोटूना अर्धजोल ड्रोन है। सुपरसोनिक आकाश मिसाइल की मारक सीमा कितनी है? तो इसकी मारक सीमा लगभग 30 किलोमीटर है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी नाभिकीय शक्ति संचालित पनडुब्बी है? तो संचालित पनडुब्बी आईएनएस अरिहंत है। अगला प्रश्न, भारत के पहले स्वदेश निर्मित विमानवाहक पोत का नाम क्या है? इस विवाहन का पोत का नाम आईएनएस विक्रांत है, ऑप्शन डी।
अगला प्रश्न, किस भारतीय संगठन का आदर्श वाक्य शक्ति की उत्पत्ति विज्ञान से है? तो शक्ति की उत्पत्ति विज्ञान से किसका है दोस्तों? डीआरडीओ का है। अगला प्रश्न, भारत का पहला परमाणु विस्फोटक स्थल पोखरण किस राज्य में स्थित है? तो यह राजस्थान में है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, इनमें से किस मिसाइल मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है? तो किसे जानते हैं? डॉक्टर एफ जे अब्दुल कलाम को, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एक भूमि आधारित बैलिस्टिक मिसाइल नहीं है? तो कौन नहीं दोस्तों? यह धनुष्य है। अगला प्रश्न, सतह से हवा में मार सकने वाली सुरक्षा मिसाइल आकाश के नए संस्करण आकाश एक एस में डैश लगाया गया था, तो इसमें क्या लगाया था? नया स्वदेश विकसित खोजी यंत्र, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, नाभिकीय हथियारों में सर्वाधिक आमतौर पर प्रयोग किए जाने वाले समस्थानिक कौन से हैं? तो समस्थानिक कौन है दोस्तों? यूरेनियम और प्लूटोनियम, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, डीआरडीओ द्वारा बम के संकुचन और निपटान करने हेतु विकसित किए गए वाहन का नाम बताइए। तो उस वाहन का नाम क्या है? दक्ष है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है? तो कौन है दोस्तों? नाग है। अगला प्रश्न, भारत में इनमें से किस देश के साथ संयुक्त रूप से बराक आठ मिसाइल विकसित की है? तो बराक आठ मिसाइल इजराइल के द्वारा किया गया है। अगला प्रश्न, तेजस नामक स्वदेशी एलसीए फाइटर जेट का निर्माण किसने किया था? तो इस फाइटर जेट का निर्माण हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने किया है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, भारतीय रक्षा मंत्रालय द्वारा राफेल विमान इनमें से किस देश से खरीदा गया है? तो यह फ्रांस से खरीदा गया है। अगला प्रश्न, 2017 में लॉन्च की गई स्वदेशी नाभिकीय शक्ति चालित बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी का नाम क्या है? तो इस पनडुब्बी के नाम आईएनएस अरिघाट है, ऑप्शन ए।
अगला प्रश्न, मिशन शक्ति इनमें से किससे संबंधित है? तो मिशन शक्ति भारत का उपग्रह रोधी मिसाइल परीक्षण से संबंधित है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, तीसरी स्कॉर्पियन वर्ग पनडुब्बी आईएनएस डायस को 10 मार्च 2021 को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया था। तो किसे भारतीय नौसेना में शामिल किया गया है दोस्तों? यह करंज है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की पहली औपचारिक रूप से प्रक्षेपित तथा स्वदेशी रूप से अभिकल्पित और निर्मित बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी है? तो इस पनडुब्बी का नाम आईएनएस अरिहंत है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान खड़गपुर ने हाल ही में डायस के लिए वायरलेस तकनीकी विकसित की है। तो यह डॉक्टरों के द्वारा विकसित किया गया है। अगला प्रश्न, अग्नि टू क्या है? तो अग्नि टू एक इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, अप्रैल 2021 में मिसाइल हमलों के खिलाफ नौसेना के जहाज़ों की सुरक्षा के लिए रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन द्वारा कौन सी टेक्नोलॉजी विकसित की गई थी? तो इसमें कौन सी टेक्नोलॉजी विकसित की गई है दोस्तों? एडवांस चैप टेक्नोलॉजी विकसित की गई है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी यह तीसरी पीढ़ी की fire and forget anti tank guided missile है जिसका जुलाई 2021 में डीआरडीओ द्वारा सफल परीक्षण किया गया है? इसका सफल परीक्षण एमपीटीजीएम के द्वारा किया गया है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, किस देश ने नवंबर 2021 में जरकुंज हाइपरसोनिक कुंज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? इसका सफल परीक्षण रूस के द्वारा किया गया है। अगला प्रश्न, डीआरडीओ द्वारा विकसित सुपरसोनिक मिसाइल अरिस्टेड टॉर्डिपो सिस्टम का सफल परीक्षण दिसंबर 2021 में किस स्थान पर किया गया है? तो इसका ओडिशा में किया गया है। अगला प्रश्न, इनमें से कौन भारत की पहली स्वदेश निर्मित पनडुब्बी है? तो कौन है दोस्तों? सौलकी है। अगला प्रश्न, भारत का पहला स्वनिर्मित जेट लड़ाकू विमान कौन सा है? तो उसका नाम है एलसीए तेजस, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, अर्जुन भारतीय रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन द्वारा भारतीय सेना के लिए विकसित तीसरी पीढ़ी डैश है। तो तीसरी पीढ़ी मुख्य युद्धक टैंक है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन जमीन से हवा में मार करने वाली मिसाइल है? तो कौन है? त्रिशूल है।
अगला प्रश्न, I R N S का पूर्ण रूप क्या है? इसका पूर्ण नाम क्या है दोस्तों? Indian regional navigation satellite system, option D. निम्नलिखित में से कौन सा ए जी एन आई को सही ढंग से वर्णित करता है? तो लंबी दूरी की मारक क्षमता वाली मिसाइल, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला स्वदेश में डिजाइन एवं निर्मित टारडिपो लॉन्च एवं रिकवरी पोत है? तो कौन है दोस्तों? यह है I N S अस्त्र अधारणी, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, डायस मिसाइल एक भारतीय तीसरी पीढ़ी की fire and forget anti tank guided missile है। तो यह कौन है दोस्तों? यह नाग है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल है? तो हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल अस्त्र है। अगला प्रश्न, भारत का दूसरा परमाणु परीक्षण कोड क्या है? इसका दूसरा परमाणु परीक्षण कोड शक्ति अंठानवे है। अगला प्रश्न, 31 जनवरी 2022 को किसे राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो यह किया गया है डॉक्टर मदन मोहन त्रिपाठी के द्वारा, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, भारत ने निम्नलिखित में से किस देश में एस चार सौ मिसाइल सिस्टम खरीदा है? तो एस चार सौ मिसाइल सिस्टम रूस के द्वारा खरीदा गया है। अगला प्रश्न, भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के प्रमुख कार्यक्रमों में से एक इंस्पायर योजना का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका पूर्ण रूप क्या है दोस्तों? Innovation insight pursuit for inspired research है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। जनवरी 2022 में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान खड़गपुर के वैज्ञानिकों ने कम संसाधनों वाले चिकित्सीय संस्थानों के लिए एक पोर्टेबल और यूजर फ्रेंडली उपकरण का अनावरण किया, जिसके द्वारा बिना चीर फाड़ के डायस कैंसर की जांच की जा सकती है। तो यह मुंह के की जाती है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, फरवरी 2022 में देश में पहली बार निम्न में से किन संगठनों के वैज्ञानिक की एक संयुक्त टीम के द्वारा उत्तर प्रदेश में प्रयागराज और विंध्याचल के बीच 100 किलोमीटर से अधिक दूरी के बीच क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन लिंक का सफलतापूर्वक प्रदर्शन किया है? तो सफलतापूर्वक प्रदर्शन रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन तथा भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान दिल्ली में किया है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, जून 2022 में किस संस्थान ने शोधकर्ताओं ने मानवीय हस्तक्षेप के बिना सेप्टिक टैंक की साफ सफाई के लिए होमो एस ई पी नामक रोबोट विकसित करने की घोषणा की है? तो विकसित करने की घोषणा भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास के द्वारा किया गया है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, जनजातीय उप योजना के अंतर्गत विभाग की उस सहायता अनुदान योजना का नाम क्या है जिसका उद्देश्य सतत विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी गतिविधियों अनुप्रयोग के आधार पर अनुसूचित जनजातियों का जीवन यापन स्थितियों में सुधार करना एवं सशक्त बनाना है? तो यह क्या है दोस्तों? यह जनजातीय शक्तिकरण के लिए प्रौद्योगिकी मध्यवर्तन, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, एस टी आई पी 2020 तैयार करने के लिए चार परस्पर जुड़े ट्रैकों के साथ एक समावेशी मॉडल की कल्पना की गई है। उस विकल्प की पहचान करें जिसमें एस टी आई पी 2020 में उल्लेखित चार परस्पर टैंक शामिल हैं। तो यह कौन है दोस्तों? यह सार्वजनिक रूप से विस्तृत और विशेषज्ञ परामर्श और विषयगत समूह परामर्श, मंत्रालय और राज्य स्तरीय परामर्श, शीर्ष स्तरीय बहु हितधारक परामर्श और स्कूली छात्र परामर्श। तो इसमें से कौन है दोस्तों जो 2020 में उल्लेखित परस्पर जुड़े चार शामिल हैं? तो यह है ऑप्शन बी, एक दो तीन चार। अगला प्रश्न, नाविक किस देश द्वारा विकसित एक स्वतंत्र क्षेत्रीय नेविगेशन उपग्रह प्रणाली है? तो यह किस देश का है दोस्तों? यह जापान का है। अगला प्रश्न किसका है दोस्तों? यह भारत का है। विकसित स्वतंत्र क्षेत्रीय नेविगेशन उपग्रह प्रणाली भारत का है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस स्थान में ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान P S L V C बावन को E O S zero four उपग्रह के साथ प्रक्षेपित किया गया था? तो किसके साथ प्रक्षेपित किया गया था? हरिकोटा के।
अगला प्रश्न, भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा तैयार किए गए सुचरित परीक्षण कार्यक्रम टीईडीपी का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका पूर्ण रूप क्या है दोस्तों? यह technology based entrepreneurship development programme है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, फरवरी 2022 में किस सेवा प्रदाता ने घोषणा की कि वह अपनी newest generation multi terabit India Asia express under sea cable system को हुलहिलाले मालदीव में उतारा गया है? तो किसने की है दोस्तों? यह Reliance Jio Infocomm limited, option D. अगला प्रश्न, भारतीय नागरिकों द्वारा ट्रांसलेशन रिसर्च को मान्यता देने, प्रोत्साहित करने और समर्थन के लिए विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग भारत सरकार द्वारा शुरू किए गए फेलोशिप का नाम क्या है? तो इस फेलोशिप का नाम है Abdul Kalam technology innovation national fellowship, option A. अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रमुख राष्ट्रीय अनुसंधान वित्त पोषण अभिकरण है जिसका मिशन अनुसंधान एवं विकास के आंशिक प्रतिस्पर्धी समर्थन के माध्यम से त्वरित मोड में भारतीय विज्ञान और अभियांत्रिकी की गुणवत्ता और पदचिन्ह को उच्चतम वैश्विक स्तरों को ले जाना है? यह किसका है दोस्तों? यह है विज्ञान एवं अभियांत्रिक अनुसंधान बोर्ड का है, ऑप्शन ए। धन्यवाद दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें।